गणपति जी का पसंदीदा भोग मोदक। क्या आपको पता है कि गणपति जी को मोदक क्यों इतना पसंद है और उन्हें इक्कीस मोदक क्यों चढ़ाए जाते हैं? एक दंतकथा के अनुसार एक बार भगवान शिव सो रहे थे और गणेश जी द्वार पर पहरा दे रहे थे। तभी परशुराम वहां पहुंचे तो गणेश जी ने उन्हें द्वार पर रोक दिया। परशुराम क्रोधित हो गए और गणेश जी से युद्ध करने लगे। युद्ध में परशुराम ने शिव जी द्वारा दिए गए परशु से गणेश जी पर प्रहार कर दिया, जिससे गणेश जी का एक दांत टूट गया। दांत टूटने से गणेश जी को खाने चबाने में परेशानी होने लगी तो उनके लिए मोदक तैयार करवाए गए। मोदक मुलायम होते हैं और इसे चबाना नहीं पड़ता है, इसलिए गणेश जी ने पेट भरकर मोदक खाए। तभी से मोदक गणपति जी का प्रिय व्यंजन बन गया।